अब रुख करते हैं एक ऐसी खबर की ओर जिसे सुनकर आप भी चौंक जाएंगे, जहां प्रधानमंत्री सड़क योजना के तहत अधिकारियों ने खेत के बीच से ही किसी प्रकार का भूसंपादन ना करते हुए सड़क बना डाली। इसको लेकर किसान ने प्रशासन से मुआवजे की मांग की है। यह मामला किस जिले का है, जानने के लिए देखते हैं ये खबर।
भंडारा जिले के लाखांदूर तहसील में मौजूद परसोड़ी से एक ऐसा मामला सामने आया है जिसे सुनकर आप भी चौंक जाएंगे। और इस संबंध में नुकसानग्रस्त किसान प्रकाश नागतोड़े ने जानकारी दी है कि प्रधानमंत्री सड़क योजना के अंतर्गत सीधे उनके खेत से रास्ता बनाया गया है और इस संबंध में किसी प्रकार का भूसंपादन न करते हुए और न ही ग्राम पंचायत का किसी प्रकार का ठहराव न लेते हुए यह रास्ता बनाया गया है और अभी तक उनकी खेती का मुआवजा भी नहीं मिला है और उन्होंने प्रशासन से मुआवजे की मांग की है, वरना आंदोलन करने का इशारा दिया है। तो सुनिए इस संबंध में पीड़ित किसान ने क्या कहा, से उन्हीं की जुबानी।
चार तीनमध्ये जिल्हा परिषद सार्वजनिक बांधकाम विभाग यांच्यामार्फत रोजगार हमी योजनेतून मातीकाम करण्यात आले. त्यावेळेस जिल्हाधिकारी यांनी प्रशासकीय मान्यता दिली. त्यावेळेस भूसंपादन करण्यासाठी आदेशात नमूद केले. तसेच सार्वजनिक बांधकाम विभागाचे अभियंता यांनी तांत्रिक मान्यतेमध्ये सदर रस्त्याचा तलाट्याकडून नकाशा व ग्रामपंचायतचा ठराव घेऊन कामाला सुरुवात करावी असे आदेश असताना जिल्हा परिषद सार्वजनिक बांधकाम विभागाने कुठलेही नकाशा व ग्रामपंचायतचा ठराव नसताना बेकायदेशीरपणे रस्त्याचे बांधकाम करून शेत जमिनीतून अतिक्रमण करून रस्ता नेलेला आहे आणि तेव्हापासून आपण वारंवार तक्रारी करून सुद्धा या रस्त्याचा कुठलाही मोबदला जमिनीचा मिळालेला नाही.
काही काही मागणी आहे आता?
वारंवार तक्रारी करून आपण शेतीच्या जो पीक गेलेला आहे या रस्त्यामध्ये चाळीस ते पंचेचाळीस डिसमिल जागेतील पंधरा वर्षापासून पीक जात आहे आणि चाळीस डिसमिल जागा निकामी झालेली आहे, तरी या जागेचा भूसंपादन करून मोबदला देण्यात यावा व जो पीक गेलेला आहे पंधरा वर्षापासून वीस हजार रुपये प्रति पंधरा वर्षाचे पिकाचे पैसे देण्यात यावे, ही माझी मागणी आहे.
अब देखना यह है उनकी इस मांग पर प्रशासन कब सुध लेता है और उनकी मांग पूरी होती है, इसकी ओर सभी की निगाह लगी हुई है।